नमस्कार दूष्टों स्वागत है आप सभी कब फिर से एक नए ब्लॉग में और दोस्तों आज हम आए हैं अपने गाऊं मेरे पीछे देख रहे होंगे यह है मेरे गाऊंका घर और आज हम मिलवाने वाले हैं आपको अपनी फैमिली मेंबर से और मेरे बगल में रहते हैं मेर तो यह दोस्तो मेरे घर के घर के अगर है और यहां पर बच्चे सामने खेल रहें आप देख रहे होंगे और यह मेरे घर का घर दोस्तों यह जले में गंगा गंगा से पांच किलो मीटर अंदर पड़ता है है तो चलिए दोस्तो दिखाते हैं आपको अपने गाउं का घर है ये देखिए सामने ये है कंड़ा और हो सकता है आपके हाइस कोक्रला कहा जाता हो और यह हमारे बगल की चाजी के कंड़ा है और इसका इंधन के रूप में प्रयोग किया देख रहे हैं गाउमें सब के दोस्तों इतने बड़े बड़े घर हैं और आपका भी घर काफी बड़ा होगा अगर गाउमें होगा तो यह देखिए एक सामने की तरफ कमरा है ये और फिर यह है आंगन और यह है मेरी मम्मी और बगल में एक ये कमरा है और यहां पर रभीष शो रहा है और यह है मेरे चाचा की लड़की यह देखिए और आंगन हम लोगों के यहां काफी बड़ा होता है यूपी में यह आप देख सकते हैं यह भी आंगन ही है और यह बगल में रसोई है और चूले पर खाना बन रहा है तो दोस्तों यह था मेरे गाउं का घर और आपका भी घर ऐसा ही होगा अगर गाउं में होगा तो काफी बड़ा होगा और ये घर हमारे पापा का बनवाया हुआ था और जो आपने शहर में देखा है राइबरिली में वो भी हमारे पापा का बनाया हुआ घर है तो इसी तरह दोस्तों हम कभी कभी शादी ब्याह या कोई फंक्शन होता है तब आते हैं और ऐसे भी बीच बीच में दो महीने तीन म और बाहर से मेरा घर दिखने में कुछ ऐसा है तो चलिए दोस्तों लेकर के चलते हैं आपको अपने परोस के घर लो तो ये हैं दोस्तों अपने बगल में अपने परिवार के चाचा के घर और ये बगल में हमारी आजी इनके घर में भी तीन चाचा है और ये बगल में तीन चाचा है और इस बगल में भी तीन चाचा है और ये हैं दोस्तों हमारे परिवार के घर तां चाचा के यहां बगल में यह में चोटी सी दुकान भी है और यह सब से छोटे चाचा का लड़का है चलो और यह है नंदू यह बगल में वीच वाले चाचा का लड़का है और यह चाची सामने ही और आगे हैं ंकित की तो दो आजी है livestream एक ये और एक ये और इस बीच में है आपने पहले वीडियो में देखा होगा परमजीद भाई उसका घर है और ये इनका परिवार भी पूरा बाहर रहता है तो ये हैं दोस्तों हमारे परिवार के घर और ये इधर बगल में खेत हैं और ये हैं दोस्तों हमारा गाओं और ये हैं हमारे परिवार के बच्चे तो दोस्तों ये थे हमारे गाओं की एक हलकी सी जलक और अभी आमने आपको दोस्तों इस समय मेरे सारे भाई घूमने फिरने के लिए बाहर गये हैं और हम चार से पांच दिन यहां पर रुखने वाले हैं और हम आपको डीटेल में अपना गाओं और अपने आस पडोस के घर दिखाएंगे तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए साथ ही सभी देखने वालों को धन्यवाद